प्रीव्यू शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात, अगर आप ये प्रीव्यूज पहली बार देख रहे हैं, जस्ट साइनेजेस का मतलब यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ। अगर यहाँ टिक है, जैसे आप देख सकते हैं पिच के नीचे टिक है, इसका ये मतलब है कि जो पिच है वो प्लेयर को सूट करती है। क्रॉस है मतलब वहां पे खराब है, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है क्रॉस मतलब उन, उस प्लेयर का स्पेसिफिक का फॉर्म खराब है। उसके अलावा यहाँ आपको दिख रहा है एक opportunity meter on the top right and risk meter on the bottom right. तो अपॉर्चुनिटी मीटर जितनी ज्यादा ज्यादा उतनी ज्यादा अच्छा, मतलब प्लेयर को ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगा इन द गेम. जैसे जायसवाल ओपनिंग करते हैं तो उनकी अपॉर्चुनिटी ज्यादा बढ़ जाती है, या अगर आप कोई ऑलराउंडर का प्लेयर कार्ड देखेंगे तो वहां पे भी अपॉर्चुनिटी थोड़ी ज्यादा होगी, एज लाइकली ज्यादा है कि वो ज्यादा खेलें। रिस्क मीटर एक मिक्स चीज है, बॉलर्स के लिए ज्यादा हो तो बेहतर एंड बैटर्स के लिए कम हो तो बेहतर, क्योंकि अगर बैटर कम रिस्क लेता है मतलब आपको ज्यादा फैंटेसी वैल्यू दे सकता है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं विद जॉस बटलर। वाइल अगर ज्यादा रिस्क ले रहा है मतलब बाउंड्री बोनस पॉइंट्स की अपॉर्चुनिटी ज्यादा है, बट ये भी चांस है कि जल्दी आउट हो जाए। तो रिस्क मीटर जितना कम बेहतर फॉर द बैटर एंड जितना ज्यादा फॉर द बॉलर उतना बेहतर, क्योंकि अगर एग्रेसिव बॉलर है तो विकेट लेने के चांस ज्यादा। एंड रिस्क ड्रॉप का क्या मतलब है कि क्या सिचुएशन में आप इस बैटर को ड्रॉप कर सकते हैं। अगर यहाँ पे लिखा हुआ है although can be cramped with balls close to the body, मतलब अगर कोई पेसर है सामने वाली टीम में जो उस तरीके की बॉलिंग करता है तो आप चांस ले सकते हैं उस स्पेसिफिक बैटर पे। तो ये हुए मतलब इन स्पेसिफिक चीजों का। एंड अब चलते हैं प्रीव्यू की तरफ।
It's time for Rohit versus Virat, Bumrah versus Virat, Bumrah versus Siraj. बहुत सारे बड़े-बड़े बैटल्स इस एक, एक ही गेम में मुंबई बनाम बैंगलोर खेला जाएगा एट वानखेड़े इन मुंबई। एक बहुत ही बड़ा गेम एंड मे बी एक बहुत ही ज्यादा हाई स्कोरिंग गेम भी हो सकता है एट दिस वेन्यू. सो मजा आएगा इस प्रीव्यू में, बहुत सारे इंसाइट्स आपके लिए। Ensure you stay tuned till the end. Win prediction है मुंबई इंडियंस की तरफ, एज आप फॉर्म पकड़ रहे हैं, मुझे लग रहा है कि होम ग्राउंड पे कुछ अजब करके दिखा सकते हैं आपको। बट आरसीबी भी इस तरीके की टीम है कि अपने दिन पे किसी को भी टीम को आगे से उखाड़ के जा सकती है, तो एक बहुत ही अच्छा मुकाबला ये होना चाहिए। एंड रेगुलर हमारी लीग्स जो खेलेंगे, mini GLs and opinion trading आप खेल सकते हैं on my mymaster11 and remember to tune in on my master 11। यहाँ पे कुछ टॉप कॉन्टेस्ट 15 में आपको मिल रहा है आईफोन 15 प्रो मैक्स, 49 में थार एंड 19 में रॉयल एनफील्ड। आपको क्या करना है, कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने हैं उनके ऐप पे जाके। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूंगा ये कॉन्टेस्ट आपके स्क्रीन पे, तो यहाँ पे जाके आप ये कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। जो फर्स्ट प्राइजेस है उनको मिल जाएंगे ये बड़े-बड़े रिवॉर्ड्स। सो अच्छा खासा मौका है कि कम डाल के आप ज्यादा कुछ बड़ा यहाँ पे जीत सकते हैं। So don't miss out on this chance. App का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड रोज गिव अवे भी चल रहा है, तो उस गिव अवे में पार्टिसिपेट करना मत भूलिएगा। Remember to join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram. Final teams update सब कुछ आपको वहीं पे मिलेंगे। एंड अगर आप चैनल पे नए हैं तो बेल आइकन जरूर हिट करिए ताकि आगे के जो भी नए वीडियोस है उसके नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहे।
अब चलते हैं towards the tactical corner for MI versus RCB. तो यहाँ पे स्टार्टिंग होगी with Rohit and Kishan and एक तरफ कोहली एंड फैफ। एमआई के लिए या तो मफाका खेलेंगी या तो स्लॉट में नबी या शेपर्ड खेलेंगे in the starting overs. Siraj Topley RCB के लिए। तो अब यहाँ पे आपके लिए अपॉर्चुनिटी पॉइंट्स कौन सी है? एक तरफ है आरसीबी की out of form middle order, दूसरी तरफ है एमआई की मिडिल ओवर्स बॉलिंग जो एक कंसर्न पॉइंट है। तो वहां पे या तो आपको दिख सकते हैं बहुत सारे रन्स अगर आरसीबी के बैटर्स वहां पे फॉर्म में आ जाते हैं, एंड अगर एमआई के बॉलर्स फॉर्म में आ जाते हैं तो दिख सकते दिख सकते हैं आपको वहां पे विकेट्स। अब लाइकली थोड़ी ज्यादा क्या है ये चीज कि ये बैटिंग पिच है, तो हो सकता है कि बैटर्स को यहाँ पे एक्स्ट्रा एडवांटेज मिल पाए। एक और जो चीज फिनिशिंग ऑर्डर की बात की जाए तो टिम डेविड है उस तरफ एंड रोमारियो शेपर्ड ने भी बहुत अच्छा किया in the last game. RCB के लिए सबसे कंसर्निंग फेज कौन सा है with the ball? Death bowling. तो हमने देखा है लास्ट कुछ गेम्स में भी 60, 70, 80 सब बनते जा रहे हैं इन लास्ट 4-5 ओवर्स। तो with Tim David there and with Romario Shepherd, Mohammad Nabi there, हो सकता है कि वापस आपको रनों की बारिश दिख सक दिख सके जब आरसीबी की डेथ बॉलिंग का मौका है। तो ये है दो की पॉइंट जब आप टीम्स में रोटेशंस कर रहे हैं, इन पॉइंट्स पर ध्यान रखिएगा वाइल मेकिंग योर रोटेशंस। अब वेदर रिपोर्ट की बात की जाए तो clear weather for the game, no concerns, बहुत ह्यूमिडिटी है यहाँ पे। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो अच्छी बैटिंग ट्रैक, हमने शाम वाले गेम में क्या देखा था, थोड़ी सी मूवमेंट। आफ्टरनून गेम्स में कभी कभार यहाँ पे टर्न होती है, बट अब क्योंकि ये नाइट गेम है, सिर्फ एक बात का ध्यान रखिए कि अगर स्टार्टिंग में मॉइस्चर है ट्रैक में तो जो ओपनिंग बैटर्स हैं उनको थोड़ी सी मुश्किल तो आ सकती है, एंड उसके बाद generally it becomes a good track to bat on. अब बात करें एक्सपेक्टेड इलेवेंस की तो विथ एमआई मैं कोई चेंज एक्सपेक्ट नहीं कर रहा क्योंकि एक बहुत अच्छा गेम उनके लिए फाइनली गया। वाइल आरसीबी की बात की जाए तो मैं श्योर नहीं हूँ कि मयंक दागर खेलेंगे या नहीं, क्योंकि तिलक वर्मा है, ईशान किशन है, दोनों के लिए वो बॉल स्लॉट में आएगी एंड मयंक दागर कुछ खास कर नहीं पाए हैं। एंड सौरभ चौहान को उन्होंने खिलाया था, बट लोमरोर इतने अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि उन्हें मौका यहाँ पे मिल जाएगा। तो वो है दो चेंजेस, मे बी करण शर्मा, लोमरोर इनको खेलना चाहिए उन स्लॉट्स में, बट uh, काफ़ी ख़राब लगता है आरसीबी फैंस को भी देख के कि भाई आपके पास इतना टैलेंट है स्क्वाड में, बट आपका जो मैनेजमेंट है उनको उतार नहीं रहा। तो मैं फ्रस्ट्रेशन पढ़ता रहता हूँ इनकी Twitter पे, but anyway that's a discussion for another day. अब याद रखिए कि माई मास्टर 11 पे कम एंट्री फीस में आप अपने कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, सो चांस मत मिस करिए क्योंकि जो आप हर रुपए बचाते हैं वो आपका ही है। So don't spend extra money in joining your leagues, अपना कमीशन वहाँ पे बचाइए। एंड प्लस आप जैसे लीग ज्वाइन करेंगे आपकी रैंकिंग ये इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में भी बढ़ेगी। डेली इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड भी चल रहा है कि हर दिन जो भी हाईएस्ट इन्वेस्टर है उनको भी टॉप 5 रैंक्स को प्राइजेस मिलेंगे। अब चलते हैं मुंबई इंडियंस की तरफ एंड यहाँ पे है रोहित शर्मा, Ex captain to start the attack versus RCB 28 की average and at Mumbai of course बहुत ही ज़्यादा अच्छे नंबर्स। टॉपली के सामने थोड़ा सा थ्रेट हो सकता है क्योंकि लेफ्ट आर्म पेस के सामने हमने वो इशू देखा है उनका, बट उसके अलावा आई थिंक अच्छे नंबर्स एंड अच्छा कर सकते हैं, स्पेशली अगर स्टार्टिंग में मूवमेंट नहीं रही तो डेफिनेटली आपकी बेस्ट टीम में जगह इन्हें मिल जाएगी। ईशान किशन, इनका भी एक थ्रेट है in front of Mohammed Siraj, but क्योंकि आपके जो दूसरे कीपिंग ऑप्शन है वो इतना लो बैटिंग कर रहे हैं तो ऑफकोर्स आप इररिस्पेक्टिव ऑफ नंबर्स इन्हें लोगे, क्योंकि इनके नंबर्स तो एवरेज ही समझ सकते हैं at this venue and against this team. But Dinesh Karthik को आप सिर्फ जीएल में ही पिक कर सकते हैं क्योंकि अपॉर्चुनिटी वैल्यू उनकी बहुत ज्यादा लो है। सूर्य कुमार यादव ऑफ कोर्स एक ही गेम हुआ, उन्हें आके पहले गेम में डक मार के गए, बट क्लास प्लेयर हैं। मैं कहूँगा अभी भी कि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस है, जो दिन पे ये चले वो दिन पे बाकी सब डल जाएंगे एक साथ ही। So of course a top player to pick. अगर मयंक दागर खेलते हैं, एक और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट, अगर मयंक दागर खेलते हैं तो थ्रेट बनेंगे फॉर सूर्य कुमार यादव। हो सकता है कि सिर्फ सूर्या के मैचअप के लिए मयंक दागर को फिर से खिलाया जाए, ऐसा भी हो सकता है कि नहीं खिला के लोमरोर को भी डलवाएं उस स्लॉट में। सो लेट्स सी क्या होता है वहां पे। तिलक वर्मा ठीक ठाक फॉर्म में लगे, लास्ट गेम में कुछ खास नहीं कर पाए। प्रॉब्लम क्या होगी इनके साथ कि क्योंकि सूर्य आ गए वापस, इनकी जो अपॉर्चुनिटीज हैं थोड़ी कम होती जाएंगी यहाँ पे, एज सूर्या के साथ हम एक इम्पोर्टेंट रोल एक्सपेक्ट कर रहे हैं। फिर चलते हैं हार्दिक पांड्या की तरफ। लास्ट दो गेम से बॉलिंग नहीं की। पोस्ट मैच में पूछा गया था इन्हें कि क्या इंजरी कंसर्न है, तो उन्होंने बोला इंजरी नहीं है, जब जरूरत पड़ेगी मैं बॉलिंग करने आऊंगा। सो लेट्स सी कब बॉलिंग करने आते हैं, बट उस उनके ना बॉलिंग करने की वजह से उनकी सी वी सी वैल्यू वहां पे कम हो जाती है। उसके अलावा ठीक ठाक नॉक्स खेल रहे हैं, 30-40 रन मार के जा रहे हैं। लेट्स सी फॉर्म इनका, वो फुल रिदम अब तक वापस। टिम डेविड बहुत ही ज्यादा अच्छे टच में लगे हैं, खेलेंगे in front of his first IPL team RCB and at Mumbai. 44 का एवरेज है इनका, तो अच्छे खासे नंबर्स, बट uh, मेरे हिसाब से पहले बैटिंग करते हुए डेफिनेटली बेस्ट टीम में रहेंगे। जैसे मैंने कहा कि सामने वाले टीम की जो वीकनेस है वो उनकी डेथ बॉलिंग है, तो वहां पे डेथ बैटिंग में कौन आएंगे फॉर मुंबई? Tim David. हेंस अगर अपॉर्चुनिटी की बात की जाए तो इस गेम में best opportunity to do something differential Tim David के पास ही होगा। रोमारियो शेफर्ड भी विद द बैट अच्छा कर सकते हैं। लास्ट गेम में काफी अच्छा करके गए in front of Anrich Nortje, raw pace के सामने मार के गए हैं। सो वापस with the bat with the ball अच्छी खासी वैल्यू देके जाएंगे। पहले बॉलिंग करेंगे तो मेरे हिसाब से थोड़ी ज्यादा वैल्यू बढ़ जाएगी, एज फिर पॉसिबल है कि एक आध ओवर डेथ में भी डाल दें। Mohammad Nabi with the ball ज्यादा मौका मिला नहीं in the last game, let's see कितना मौका मिलता है इन दिस वन, क्योंकि वापस सामने राइट हैंडर्स भरे हुए हैं। सो I don't know कितना चांस मिलेगा, बट वर्सेस आरसीबी दो मैच में 4 विकेट ये पहले ले चुके हैं, सो पॉसिबल है कि बेस्ड ऑन दैट मैचअप वापस इन्हें खिलाया जाए इस मुकाबले में।
पीयूष चावला कुछ खास फ्लो में लगे नहीं है, वर्सेस आरसीबी कुछ खास नंबर नहीं, 23 matches 19 wickets and at Mumbai 16 match में 12 wicket. So nothing to talk home about, GLP की बन के रहेंगे ये, उसके अलावा आप ले नहीं पाओगे। आकाश मधवाल ठीक ठाक प्लेयर हैं, अच्छे फॉर्म में लग रहे हैं with the ball. Last game कुछ नहीं कर पाए बट उसके पहले वाले गेम में काफी अच्छी परफॉर्मेंस इनसे। सेकंड बॉलिंग में मिडिल ओवर्स में जब ये अंडर प्रेशर आएंगे टू डिफेंड तब जरूर ये विकेट्स आपको निकाल के दे सकते हैं। एट मुंबई 4 मैच में 7 wicket. Gerald Coetzee bowling first bowling second लेके जाएंगे। लास्ट गेम में जो मैंने टी टू दी थी, ये मेरे कैप्टन थे वही टीम में, एंड आपने देखा कि लास्ट ओवर में जाके 3 विकेट से लेकर गए थे। तो अंडर प्रेशर विकेट्स जैसे मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, ये बार बार इन्होंने प्रूव भी किया है कि ये विकेट्स ले लेते हैं, नॉट ओनली जब बैटिंग टीम पे प्रेशर है but even when the bowling team is under pressure. Jasprit Bumrah 18 matches में 24 विकेट्स, ऑफ कोर्स आपकी बेस टीम में रहेंगे एंड कोहली के सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मैचअप जो हम डिस्कस करेंगे आगे मैचअप सेक्शन में, but definitely in your base team and ये भी एक कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस बन के आएंगे। Exchange22 पे लीडर बोर्ड चल रहा है, जल्दी से साइन अप करिए, रुपीज हंड्रेड रियल कैश आपको मिल जाएगा on sign up and no TDS no GST on Exchange22, so make full use of the benefit. चलते हैं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की तरफ। विराट कोहली यहाँ पे 33 matches 910 run versus MI and average यहाँ पे incorrect, of course not 22, that average is much, much higher than 38। So ये है विराट कोहली के नंबर्स, उस एवरेज को इग्नोर करिए, वापस मेंशन कर रहा हूँ नहीं तो कमेंट्स में आके कोई यहाँ पे आतंक मचा देगा। At Mumbai 17 match 571 run and excellent average of 52। Of course base team में रहेंगे, फॉर्म भी बहुत अच्छा है इनका, सिर्फ बुमराह के सामने वो थ्रेट रहेगा जो हम आगे डिस्कस करेंगे। फैफ डुप्लेसी ठीक ठाक नंबर्स, फॉर्म इनका थोड़ा अप एंड डाउन रहा है। वर्सेस आरआर नॉक तो खेल के गए थे बट वापस फुल रिदम में वो लगे नहीं। वर्सेस एमआई भी ठीक ठाक अच्छे नंबर्स है एवरेज इनका, एंड एट मुंबई भी अच्छा किया है इन्होंने, बट ऑफ कोर्स काफी सालों से खेलते आए हैं तो कुछ जो नंबर्स हैं वो पुराने भी हो चुके हैं अब। रजत पाटीदार अब तक खास फ्लो में लगे नहीं, वर्सेस एलएसजी कुछ अच्छे शॉट्स देखे हमने बट अब तक वो बड़ी पारी हमने देखे नहीं। एट मुंबई एक मैच में 48 रन मारे हैं पहले, सो लेट्स सी कैसा जाता है इनका गेम। सिर्फ एक जीएल पिक रहेंगे ये इस मुकाबले में। ग्लेन मैक्सवेल की बात की जाए तो versus MI 17 matches 437 run and 3 wickets, तो अच्छे नंबर्स। फॉर्म अब तक आया नहीं इनका इस सीजन, हो सकता है ये गेम में आ जाए, लेट्स सी। एट मुंबई भी ठीक ठाक नंबर्स एंड ये मुंबई इंडियंस के लिए पहले खेल चुके हैं, इन कंडीशंस को समझते हैं। ईशान किशन तिलक वर्मा के सामने बॉलिंग करने को ये आ सकते हैं, स्पेशली अगर मयंक दागर खेलते हैं तो फिर तो मैं क्वाइट श्योर हूँ कि वापस ये 2 से 3 ओवर बिल्कुल करेंगे इस मुकाबले में। अब तक इस टूर्नामेंट में बैटिंग से ज्यादा बॉलिंग वैल्यू ही मिली हमें इनसे, बट यहाँ पे क्योंकि स्क्वायर बाउंड्री शॉर्ट है, हो सकता है कि Glenn Maxwell comes into form with the bat also in this game.
कैमरन ग्रीन ये भी मुंबई इंडियंस के लिए खेल चुके हैं, लास्ट ईयर तक खेल रहे थे मुंबई में, काफ़ी अच्छे नंबर, 7 मैचेस में 229 रन एंड 4 विकेट्स। इनका भी फॉर्म अब तक आया नहीं है, इनको भी स्क्वायर खेलना पसंद है एंड ये भी आपको बॉलिंग वैल्यू देंगे। तो ग्रीन एंड मैक्सवेल इन दोनों पे नजर बनाए रखिए, हो सकता है ये आपको सिर्फ 8-10 पॉइंट ही दें या तो इनका वो 100 प्लस पॉइंट्स वाला दिन यहाँ पे आ जाए। Anuj Rawat I don't think start करेंगे, सो अभी के लिए इनके नंबर्स यहाँ पे इग्नोर कर रहा हूँ। महिपाल लोमरोर आई होप यहाँ पे स्टार्ट करें क्योंकि काफी अच्छे फॉर्म में लगे हैं with the bat and Mumbai की डेथ बॉलिंग काफी स्ट्रांग है, तो इन्हें लगेगा कोई ऐसा जो अच्छे फॉर्म में चल रहा है एंड वो है महिपाल लोमरोर। कुछ नंबर्स कुछ खास नहीं, बट मैं ज्यादा रीड इन नहीं करूंगा, इस डेटा काफी पुराना है। दिनेश कार्तिक ये भी खेल चुके हैं मुंबई इंडियंस के लिए एंड इनका भी फॉर्म ठीक ठाक लगा है, एक दो बहुत अच्छी पारियां, एक दो cold knocks and versus MI ठीक ठाक एवरेज 23, जो नंबर पे बैटिंग करते हैं ठीक ही है, एंड एट मुंबई भी अच्छे खासे numbers. So definitely GL pick consider करेंगे इन्हें। करण शर्मा 7 मैच में 6 विकेट्स, एट मुंबई 7 मैच में 9 विकेट्स। लेट्स सी इस गेम में स्लॉट इन्हें मिलता है कि नहीं। रीस टॉपली इंपॉर्टेंट रहेंगे रोहित शर्मा के सामने लेफ्ट आर्म पेसर का थ्रेट। जिस तरीके की नेचुरल लेंथ ये डालते हैं, ये वही लेंथ है जो जायसवाल के लिए मैंने जैसे कहा था, सेम तरीके से ईशान किशन वही क्लोज टू द बॉडी वाली जो बॉल है जो थोड़ी सी स्टीप राइज करती है, वहां पे स्ट्रगल करते हैं to loft the shot over mid on mid off. तो हो सकता है वहां पे कैच दे दें वो। सो लेट्स सी कैसा जाता है इनका game. Of course pace team में रहेंगे, specially when bowling first. Mohammed Siraj कुछ खास फॉर्म में लगे नहीं है, पिच इन्हें खास सूट नहीं करेगी। वर्सेस एम आई 11 मैचेस में सिर्फ 9 विकेट्स एंड एट मुंबई भी 8 मैच में 6 विकेट्स। सो ये तो ऐसा ही वेन्यू है जहां आपको ज्यादा बैटर्स को वैसे भी बैक करना पड़ेगा, बट ऑफ कोर्स क्योंकि सीनियर बॉलर है मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ 3 से 4 ओवर डालेंगे। पहले पहले बॉलिंग में ले सकते हो, सेकंड बॉलिंग में अगर आपको लग रहा है आरसीबी जीत जाएगी, डिफेंड कर लेगी स्कोर, तब ले लेना। यश दयाल प्योरली जीएल पिक, एक और लेफ्ट आर्म पेसर इस टीम में। कुछ टीम्स में जहाँ जब आप जी, यहाँ मैं जीएल की बात कर रहा हूँ, जब आप एमआई टॉप ऑर्डर को ड्रॉप कर रहे हो, वहां पे अगर अपफ्रंट मूवमेंट आपको लग रहा है तो Yash Dayal upfront movement extract करने में एक माहिर बॉलर है, तो उन सिनेरियोज में जीएल में ही ड्रॉप करना, ऑफ कोर्स बेस टीम में आप इन्हें नहीं ले पाओगे। तो ये हुए आज की प्लेयर डिस्कशन। अब चलते हैं आज के मैचअप्स की तरफ। यहाँ पे विराट कोहली वर्सेस जसप्रीत बुमराह, 4 डिसमिसल पर स्ट्राइक रेट बहुत ही अच्छा। सो लेट्स सी, बड़ी बैटल है, India's best batter versus India's best bowler. Let's see who wins this one. Kishan versus Siraj 50 और 40 एंड 2 डिसमिसल्स। जैसे मैंने कहा सिराज टॉपली उनकी जो नेचुरल लेंथ है वो थोड़ी किशन को वहां परेशान कर सकती है। रोहित वर्सेस टॉपली 19 और 14 एंड 1 विकेट, वापस एक बहुत ही तड़कता फड़कता मुकाबला ये वाला। एंड मैक्सवेल वर्सेस बुमराह 9 बार आउट हो चुके हैं भाई साहब, एंड 139 और 137, तो स्ट्राइक रेट भी कुछ खास नहीं एंड भाई साहब का फॉर्म भी कुछ खास नहीं। सो, सब कुछ मैक्सवेल के अगेंस्ट चल रहा है आज, बट आपको पता है कि मैक्सवेल किस तरीके के प्लेयर हैं।
अपने दिन पे सबको उखाड़ जाएंगे। तो ये हुई आज की मैचअप्स की बात। अब बनाते हैं हमारी आज की base team. We start with the keeping section. Simple decision यहाँ पे किशान के साथ जाएंगे, क्यों ऑलरेडी सब बता चुका हूँ। अब एंड कैप्टन वाइस कैप्टन अगर आपको जानना है तो आप पूरा प्रीव्यू देखिएगा, सब ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे सिर्फ टीम पिक होगी। Virat Kohli, Rohit Sharma, Faf du Plessis, Surya Kumar Yadav, ये मेरे four straight forward picks. Allrounder section में से Glenn Maxwell, Hardik Pandya and Romario Shepherd, ये वापस डेफिनेटली इस टीम में रहेंगे। रोमारियो शेपर्ड अगर पहले बॉलिंग करते हैं तो ही रहेंगे, एल्स यहाँ पे कैमरन ग्रीन। तो वन बिटवीन द टू यहाँ पे मैं पिक करूंगा। बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए तो जसप्रीत बुमराह एंड जेराल्ड कोएट्जिया होंगे मेरे लॉक पिक्स, चाहे पहले बॉलिंग करें सेकंड बॉलिंग करें, दोनों में इनकी वैल्यू काफी अच्छी होगी। अब लास्ट स्लॉट में किसके साथ भरूंगा, अगर आपको सेफ जाना है, अगर आपको चाहिए कि ऑलराउंड वैल्यू मिल जाए तो आप यहाँ पे भर दीजिए last allrounder Romario Shepherd and topic close करिए। अगर आपको थोड़ा सा रिस्क लेना है, थोड़ा सा अलग जाना है, so if and specially if M I bat first, तब आप टिम डेविड के साथ जा सकते हो। क्यों, वो भी मैं आपको ऑलरेडी टैक्टिकल कॉर्नर में बता चुका हूँ। तो ये लग रही है अभी के लिए हमारी टीम। कैप्टन वाइस कैप्टन पहले बता चुका हूँ, जो यहाँ तक स्क्रॉल करके आए हैं सॉरी बट प्रीव्यू देखिएगा जरूर, अगर नहीं देख रहे हैं तो वैसे भी टेलीग्राम का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, टीम आपको वहां पे वैसे भी मिल जाएगी। अब डिस्कस करते हैं आज के कौन से हमारे जीएल ऑप्शंस हैं। तो जीएल ऑप्शंस की बात की जाए, low select dark horse pick definitely Tim David and high select drop risk bomb. अब ये है फॉर्म एंड मैचअप के बेसिस पे, मेरे गट फील पे मुझे अभी भी लग रहा है कि ये उस तरीके का बॉम्ब है जो सुटली बॉम्ब होता है कि कभी भी फट सकता है, वो है ग्लेन मैक्सवेल, क्योंकि ये बॉम्ब या तो फट के हमको जिताएगा या तो फट के हमें हराएगा। सो मुझे लग रहा है कि आप जीएल में अगर 20 टीम बना रहे हैं तो 10 में हटा दीजिए एंड जो बाकी 10 में ले रहे हैं उसमें से 5 में कैप्टन वाइस कैप्टन कर दीजिए। गट फील थोड़ी इस गेम में इनके साथ है, but form and matchups of course इनके साथ नहीं है। Batting first, bowling second, Glenn Maxwell GL CVC choice, bowling first and batting second Coetzee and Topley, and दोनों सिचुएशंस में हार्दिक, बुमराह, मैक्सवेल एंड विराट होंगी होंगे rather top choices in this game. तो ये रहा हमारा आज का प्रीव्यू। आई होप आप सभी को पसंद आया हो। एंड Exchange22 पिक्स की भी बात जल्दी से कर लेते हैं यहाँ पे, एज हमारे कुछ भाई वहां भी खेलना पसंद करते हैं तो ऑफ कोर्स वो डिस्कशन भी यहाँ पे बिल्कुल बनता है। So we start with the Mumbai side of things and यहाँ पे रोहित शर्मा ठीक ठाक टच में लगे हैं एट 40, थोड़ी आपको वैल्यू देके जा सकते हैं। Surya Kumar Yadav even safer at 40। Tim David पहले बैटिंग करते हुए 27 में बिल्कुल लूंगा। Romario Shepherd if bowling first, Gerald Coetzee दोनों सिनेरियोज में एट 30, जसप्रीत बुमराह दोनों सिनेरियोज में एट 34, क्योंकि इस 34 का क्या मतलब है, अगर दो विकेट्स लिए तो आपका वहां पे मुनाफा हो जाएगा। So I think he'll be a good pick.
बैंगलोर की बात की जाए यहाँ पे तो आपको काफ़ी लो प्राइस प्लेयर्स दिख रहे हैं, बट उस टेम्पटेशन के लिए मत गिरिए क्योंकि थोड़ा सा फॉर्म कंसर्न है स्पेशली इनके बॉलर्स का। बट, uh, मेरे हिसाब से अगर पहले बॉलिंग करते हैं तो रीस टॉपली एट 28 खराब चॉइस नहीं बनेंगे, हेंस कुछ थोड़ा आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। उसके अलावा ज़्यादा टेम्प्टेड नहीं हूँ मैं टुवर्ड्स एनी अदर चॉइसेस। तो ये रहा हमारा आज का preview. Thank you so much for tuning in and ज़रूर लाइक कमेंट शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिए एंड अगर आपको कंटेंट पसंद आ, पसंद आ रहा है अपने दोस्तों तक बिल्कुल पहुंचाइएगा। एंड टेलीग्राम एंड Twitter पे जुड़िए, एंड कोई पेड प्राइम वगैरह नहीं है, लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, लिंक से ही जुड़ेगा ताकि आप सही जगह पहुंचे। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.